हेलो दोस्तों, I am Pratyush, welcome back to our channel Student Khabri, जहां हम बात करते हैं सिर्फ और सिर्फ आपकी यानी कि स्टूडेंट्स की। I am Pratyush. तो आज मैं बात करने वाला हूं डीयू के Spot Round के ऊपर, क्योंकि आप सबको बहुत ईगरली वेटिंग थी यार कि डीयू की अब तीन राउंड्स ऑफ काउंसलिंग हो चुकी है, तो Spot Round कब होगा। तो डीयू का यानी कि Delhi University की Spot Round की न्यूज अब आ चुकी है, आप अप्लाई कर सकते हो फॉर Spot Round. जिनको डीयू में अब तक सीट नहीं मिली है and they want to study in DU, तो अब Spot Round के लिए क्या पूरी प्रोसेस है, आपको अप्लाई कैसे करना है, क्या चूज करना चाहिए, उन सब के बारे में बात करेंगे इसी वीडियो में। तो एंड तक ये वीडियो याद से देख लीजिएगा। अब लास्ट चांस टू अप्लाई भाई, get a college in DU कि डीयू ये 70,000 सीट है। अब जो सीट बची होगी जिन कोर्सेज में ना, उन्हीं के लिए अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि सारे राउंड्स ऑफ काउंसलिंग की होती है वो खत्म हो चुकी है। अब आखिरी राउंड है इनका जो कि Spot Round है, ठीक है। अब यहाँ पर चॉइस मिलने वाली है कि आपको एक कोर्स ही चूज कर सकते हो आप, ठीक है। आप उसको जानते हैं क्या चीज है। तो now you can apply for only one course and choose course related to it. So choose the course and college that has more vacant seat and options of colleges. Obviously spot round मतलब ये नहीं है कि आपको कुछ भी मार्क्स होंगे आपको सारे कॉलेज मिल जाएंगे, बिल्कुल नहीं। अब Spot Round में मान लो कि आपके बीएससी में 10 सीट बची हुई है, ठीक है। अब 10 सीट के लिए 100 बच्चों ने अप्लाई किया है, अब उन 100 बच्चों ने कहा जाएगी मेरिट लिस्ट, जो टॉप 10 होंगे हमारे जिन्हें कट ऑफ क्लियर किया होगा Spot Round के लिए, उनको मिलेगी आपकी ये सीट्स, ठीक है। बाकी 90 बच्चे रिजेक्ट होने वाले हैं। तो ध्यान देना कि आप जब Spot Round भरो तो वो कॉलेज चूज करो जिस कॉलेज में और जिस कोर्स में ज्यादा सीट्स बची हुई है, ठीक है। सीट ज्यादा होंगी मतलब आपके चांसेस ज्यादा है उस कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए। अगर आपके Spot Round में कोई कॉलेज नहीं मिला, कोई कोर्स अलॉट नहीं हुआ, तो आप डीयू से बाहर हो चुके हो, डीयू में आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला है। तो यहाँ पे चूज अनदर कॉलेज और another university to study your course then. तो ध्यान से स्टडी करना कितने कॉलेज बचे हैं डीयू के, जिसमें कोर्सेज में कितनी सीट्स बची हुई है, जिनमें ज्यादा सीट्स है उनके लिए ज्यादा अप्लाई करिएगा आप, ठीक है। Rest depends on your CUET score card. अब आपको अप्लाई कैसे करना है, सबसे पहले आपको विजिट करना है डीयू का जो ऑफिशियल काउंसलिंग का पोर्टल है सीएसएएस, वो आपको विजिट करना है, जो, जो हमारा है U G A admission dot U D dot A C dot in. ये वेबसाइट आपको विजिट करनी है। ये वेबसाइट जैसे आप विजिट करोगे आपको लॉगिन करना है अपना आईडी डालकर और आपका पासवर्ड डाल के, पासवर्ड कह लो आप या सी, आपका सीयूईटी का रोल नंबर एंड साथ में उसका डेट ऑफ बर्थ वो डालोगे आप, और जो लास्ट टाइम पासवर्ड बना चुके हैं काउंसलिंग के लिए वो डालना होगा या तो फिर, ठीक है। अब आपके सामने ही एक स्क्रीन खुलने वाली है जहां पे अगर नीचे होगा Spot Round एप्लीकेशन, तो यहाँ पे आपको अप्लाई या व्यू पे क्लिक करना है। अब ये क्लिक करने के बाद आपकी स्क्रीन कुछ ऐसी होने वाली है, ठीक है। आपको यहां करना है एक प्रोग्राम जहां पे अप्लाई करना चाहते हो, अरेंज करने कॉलेजेस, ठीक है। ध्यान रखना कोर्स एक है, कॉलेजेस की प्रेफरेंस जा सकते हो आप, मतलब अगर आपको बीएससी करना है तो मतलब बीएससी ही करना है, ठीक है। बीएससी का इकोनॉमिक्स करना है तो वही करना है भाई, सॉरी बीएससी का बीएससी ही करना है। ये मत करना भाई कि हम बीएससी भी कर ले उसके अलावा हम बीटेक की भी डाल देते हैं या मान लो हम बीए की भी डाल देते हैं, नहीं भाई, आपको एक कोर्स ही सेट करना है डीयू के अंदर अब, ठीक है।
उसके बाद आपको कॉलेज अरेंज करने हैं प्रेफरेंस के हिसाब से। अब यहाँ प्रेफरेंस का एक बहुत बड़ा गेम होगा। क्या गेम प्रेफरेंस का होने वाला है अपना? आपको जो अरेंजमेंट करोगे कॉलेजेस एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, अब यहां पे वो कॉलेज चूज करना जिस कॉलेज में आपके कोर्स में ज्यादा सीट्स अवेलेबल हो। ध्यान देना इसका, क्योंकि ये प्रेफरेंस आपके लिए बहुत बड़ा गेम खेलने वाला है कि आपको सीट मिलेगी डीयू में या नहीं मिलेगी सीट, ठीक है। चलो मैं एक एग्जांपल लेता हूं भाई कि हम बीकॉम के लिए कर रहे हैं कॉलेज प्रेफरेंस। हम सबको पता है बीकॉम का टॉप मोस्ट कॉलेज हमारा एसआरसीसी, यानी कि श्री राम कॉलेज ऑफ कॉमर्स, ठीक है। अब ऑब्वियसली भाई सबको चाहिए एसआरसीसी में एडमिशन, करेक्ट। अब यहां डालने से पहले ये मत सोचना भाई चलो एसआरसीसी डाल देते हैं सबसे पहले, अगर मिलेगा तो बहुत अच्छी बात है। नहीं, देखो जाकर कि एसआरसीसी में कितनी सीट्स वेकेंट बची है, ठीक है, इन योर बीकॉम कोर्स। अगर अच्छी नंबर ऑफ सीट्स वेकेंट है कि 10 मान लो या 15 मान लो, ज्यादा सीट्स वेकेंट है, देन वो डालो सबसे पहले कॉलेज आप, ठीक है। देन सेकंड कॉलेज वो डालो आप जहां पे आपको देखना है कि भाई हाँ अब ये सीट ज्यादा है, अब वो कम, फिर उससे कम, फिर उससे कम, ठीक है। ट्राई करो कॉलेज हमारा वो हो, अच्छा कॉलेज हो, ठीक है, बेस्ट कॉलेज हो आपकी पूरी लिस्ट में, सीट्स चाहे ठीक है कम हो चलेगा, बट कॉलेज वन वो डालिएगा। कॉलेज टू बेस्ट के बाद जो आपका कॉलेज हो, ठीक है, और उसकी सीट्स इससे थोड़ी ज्यादा वेकेंट हो। थर्ड कॉलेज उससे ज्यादा, फोर्थ कॉलेज उससे ज्यादा सीट्स वेकेंट हो, कि अगर आपको कॉलेज वन नहीं मिल पाया तो एटलीस्ट कॉलेज टू मिल जाए, तीन मिल जाए, चार मिल जाए, पांच मिल जाए। तो ध्यान रखना कि यहाँ पे आपकी पहली चॉइस ऑफ कॉलेज डालोगे आप, देन डालोगे कॉलेज टू, देन डालोगे कॉलेज थ्री, देन कॉलेज फोर और कॉलेज फाइव। अब आपको नॉलेज तो हो ही गई है कि आपको Choice Filling कैसे करनी है, सेटअप कैसे करना है। जब तीन राउंड बैठ चुके हैं डीयू के काउंसलिंग के, अब Spot Round आ गया है तो यू ऑलरेडी हैव नॉलेज, और यहाँ पे आपको सिर्फ एक कोर्स ही चूज करना है। उसके बाद सेव करना है, प्रीव्यू सिलेक्शन देख लो सिलेक्शन सही किया है या नहीं किया है, and submit your selection for that spot application, ठीक है। अब ये चीज पढ़ना ध्यान से, no vacant seat in any college for this program, please select different program. मतलब अगर जो आपने कॉलेज चूज किया है उस कॉलेज के कोर्स में सीट्स वेकेंट नहीं है तो आपके पास आ जाएगा ये नोटिफिकेशन, उसी पे जब आप अप्लाई कर रहे हो तो आपको वो हटाना पड़ेगा और आपको डिफरेंट प्रोग्राम चूज करना पड़ेगा उसी कॉलेज का, अगर आपको कॉलेज चाहिए तो, या तो फिर कॉलेज हटाओ दूसरे कॉलेज डालो जहां सीट्स वेकेंट है अपनी, ठीक है। If there is no seat vacant in that particular course it will appear like this, ठीक है। Next, choose course and give preference to colleges available in list for that particular course, ठीक है। जब यहां क्लिक करोगे आप, प्रोग्राम चूज कर लिया आपने अपना कि बीए प्रोग्राम में आपको ये वाला स्पेशलाइजेशन करना है, या बीएससी मुझे मैथमेटिक्स से करना है, बीएससी मुझे फिजिक्स से करना है, आपने वो एक प्रोग्राम चूज कर लिया, देन डालोगे अपने कॉलेज की प्रेफरेंस, ठीक है। अगर आपने डाल दिया वो वाला कॉलेज अपना कि भाई जहां पे सीट्स ही नहीं है, तो आ जाएगा नोटिफिकेशन कि भाई कोई सीट्स नहीं है, कोई और कॉलेज चूज करो आप, ठीक है। तो यहाँ पे आना है, अच्छे डालना, अपना पर्टिकुलर कोर्स चूज करो, उसके बाद अपने कॉलेज चूज करो, click on save and preview. अब प्रीव्यू करोगे जब आप, तो वहां पे लिस्ट आ जाएगी भाई ये ये कॉलेजेस आपके चूज करे हुए हैं। Now preview the course and colleges and check all the information and options you want to submit. ये कोई स्क्रीन खुलने वाली है आपकी। अब इस स्क्रीन में चेक कर लेना, you have to tick on all these things जो रेड एंड मार्क्ड है इंपॉर्टेंट होते हैं, या टिक करना होगा and then you can submit it there. But preview कर लेना, गलत सिलेक्शन मत करना, क्योंकि आपके पास आखिरी चांस है डीयू में पढ़ाई करने के लिए, डीयू से अपना कोई भी कोर्स आगे परस्यू करने के लिए। तो इस चीज का खास ध्यान रखिएगा कि Choice Filling बहुत समझदारी से करो, ठीक है। After updating your preference click on submit application, ठीक है, सबमिट स्पॉट एप्लीकेशन। नोट करना भाई कि आप मॉडिफाई नहीं कर पाओगे अपना एप्लीकेशन फाइनल सबमिशन के बाद, ठीक है। आपने एक बार फाइनली सबमिट कर दिया, उसके बाद आप अपने प्रेफरेंस को ऊपर नीचे नहीं कर सकते हो, तो याद से पूरा ध्यान चेक करने के बाद ही उसको आगे सबमिट करिएगा। This was all about the spot round. आपको Spot Round में कैसे अप्लाई करना है, कोर्स क्या चूज करना है, कॉलेज प्रेफरेंस कैसे करना है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो यार, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, दोस्तों शेयर भी करना जो देख रहे हैं डीयू में पढ़ाई करने के लिए, क्योंकि Spot Round काउंसलिंग डीयू की शुरू हो चुकी है। Stay tuned, thank you so much.